नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का सवाल है। सवाल says, question says two parallel infinite line charges with line charge density of lambda coulomb per meter and minus lambda coulomb per meter are placed at a distance of 2r in free space. वह सवाल ये है, what is the electric field midway between them, midway between the two line charges, हमें वो बतानी है। हमारे ऑप्शन uh, हैं lambda by two by R, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। सिंपल सवाल है, आपको यहाँ पे अगेन फिर फॉर्मूले याद होने होंगे कि ये आपकी चार्ज है, uh, इसके ऊपर चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, एक वायर, दूसरी वायर है, इसके ऊपर चार्ज डेंसिटी माइनस लैम्डा है, और इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो टू आर है, टू आर। हमें मिडवे ये बताना है कि इसकी electric field क्या होगी। नाउ अगर ये इन्फाइनाइट वायर है तो हमें पता है electric field जो आती है एक वायर की वजह से, तो इस वायर की वजह से जो आपकी electric field होगी ऐसे लिख लेते हैं, E net will be equal to E one plus E two. इसकी वजह से जो electric field आएगी यहाँ पे वो होएगी, अच्छा एक वायर की वजह से, इन्फाइनाइट वायर की वजह से जो electric field आती है वो आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। So electric field will be equal to two K lambda by R, right. तो इसको यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, सो इसकी वैल्यू हो जाएगी two K lambda divided by capital R, ये आपकी electric field हो गई। अच्छा, इसकी electric field की डायरेक्शन जो है इसको वेक्टर फॉर्म में लिख लेते हैं। इस electric field की डायरेक्शन इस तरफ होएगी, इसको आप आई कैप बोलेंगे, प्लस ये वाली जो electric field आएगी इसकी वजह से उसकी जो वैल्यू होएगी that will be equal to two K minus lambda divided by R, और इसकी डायरेक्शन माइनस आई कैप की तरफ होएगी। सो माइनस माइनस करके अपना प्लस हो जाएगा। So this will be equal to four K lambda by R. और अगर हम चार ऑप्शन देखें तो हमें के के टर्म्स में नहीं है, के को हमें one by four pi epsilon लिखना होएगा यहाँ पे। सो उसकी वैल्यू लिखी है आपने, या फोर के की जगह हमने लिखा, ये लैम्डा आ गया, फोर पाई एप्सिलॉन आर, ये कैंसिल हो जाएगा। सो आपकी ई नेट की जो वैल्यू आ गई that will be equal to lambda pi epsilon R. So ये हमारी electric field की वैल्यू हो जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D lambda divided by pi epsilon R newton per coulomb will be the right answer.